जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। और आज हम लोग शुरू कर रहे हैं बिहार fireman के लिए एक Master Video, जिसमें आपको टॉप जो है एक हज़ार सेलेक्टेड प्रश्नों को लिया गया है। और इसमें आपको हर एक क्षेत्र से प्रश्न देखने को मिलेगा। आपको जीके, जीएस और साइंस, यानी कि हर एक जगह से आपको प्रश्न इसमें मिलेगा। तो आप लोग इसको सेट लगा लीजिएगा अपने EXAM से पहले। आपका EXAM में आपको लगभग जो है पंद्रह से बीस दिन बचा हुआ है, तो आप लोग इसका सेट लगा लीजिएगा। और चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। और ये जो आपको एक हज़ार प्रश्न है तो आपको दो से तीन वीडियो में इसको आपको कंप्लीट करा दिया जाएगा, तो आप लोग देख लीजिएगा। और यह सभी जो प्रश्न है ये वन लाइनर है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर जो हम लोग का पहला प्रश्न है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन का जो मुख्य लक्ष्य किससे संबंधित था? तो मुख्य लक्ष्य उसका था कृषि और सिंचाई से, ठीक। दूसरा है कि फ्लू किसके कारण होता है? बर्ड फ्लू किसके कारण होता है? तो यह वायरस के कारण होता है, ठीक। चलिए दूसरा यहाँ से प्रश्न हम लोग का अगला है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो भारत छोड़ो जो आंदोलन है ये आपको आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को आरंभ हुआ था। आप लोग राइट आंसर लगा लीजिएगा, यानी कि याद कर लीजिएगा, ये लगाने वाला नहीं है। और इसमें आपको जो है प्रश्न का नंबरिंग भी नहीं दिया गया है, तो आप लोग सिर्फ आप लोग देखते चलिएगा। और नोबेल पुरस्कार कब से आरंभ हुआ था? तो नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ एक से आरंभ हुआ था। अगला प्रश्न है कि मधुशाला के रचयिता यहाँ पर कौन है? तो मधुशाला यहाँ पर मधुशाला के कौन रचयिता हैं? तो हरिवंश राय बच्चन। अगला है कि भारत के सबसे ऊंचा दरवाज़ा कौन सा है? तो बुलंद दरवाज़ा। अगला है कि गोवा किस नदी के किनारे बसा है? तो गोवा जो है मांडवी नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक। यहाँ से आपको पेज वाइज पेज हम लोग इसको पढ़ाएंगे। आपको चौथा पेज हम लोग कंप्लीट कर लिए। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्रकाश संश्लेषण में हरा पौधे किस गैस को छोड़ते हैं? तो हरा पौधे जो होते हैं वो ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, ठीक। अगला है कि मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? तो चुंबकीय सुई जो है आपको उत्तरी दक्षिणी दिशा में टिकती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि थीन बांध पंजाब किस नदी पर स्थित है? तो थीन बांध जो है यह पंजाब आपको रावी नदी के तट पर यानी कि किनारे स्थित है। और इसरो का पूर्ण रूप क्या होता है? तो इसरो का पूर्ण रूप होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि डायबिटीज बीमारी किस अंग को प्रभावित करती है? तो डायबिटीज जो है ये पैंक्रियाज को प्रभावित करती है, ठीक। यहाँ पर टू द पॉइंट बात हो रहा है। अगला प्रश्न है कि तड़ित चालक, यहाँ पर तड़ित चालक की खोज किसने की थी? तो यहाँ पर बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा जो है तड़ित चालक का खोज किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि दाची, यहाँ पर दाची ग्राम अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में है। अगला है कि वियना जो ऑस्ट्रिया किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो यह डेन्यूब नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है कि तपेदिक रोग किस सूक्ष्मजीवी से होता है? तो तपेदिक जो रोग है ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। और अगला है कि तुर्की यहाँ पर देश की राजधानी क्या है? यहाँ पर तुर्की की राजधानी तो अंकारा है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि बीबी का मकबरा कहाँ है? तो यह औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। और बीबी का मकबरा को किसने बनवाया था? तो यह औरंगजेब के द्वारा है बनाया गया था, ठीक। अगला कि ताजमहल कहाँ है? तो ताजमहल आगरा में है। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि यहाँ पर ताजमहल को किसने बनवाया था? तो शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। और विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है। अगला है कि पृथ्वी दिवस, तो यह 22 अप्रैल को, ठीक है, आपको यहाँ से कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर विश्व जल दिवस तो 22 मार्च और पृथ्वी दिवस तो 22 अप्रैल, ठीक। चलिए अगला हम लोग का प्रश्न है कि पहाड़ियों द्वारा तय की गई दूरी किससे मापा जाता है? तो देखिए यहाँ पर पहाड़ियों द्वारा जो तय की गई दूरी है, पहाड़ यहाँ पर ओडोमीटर, देखिए पहाड़ियों नहीं होगा, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका है, यहाँ पर गाड़ियाँ होता है कि गाड़ियों द्वारा जो तय की गई दूरी हुई है ये ओडोमीटर के द्वारा मापा जाता है, ठीक। चलिए अगला है कि फैदोमीटर से क्या मापा जाता है? तो फैदोमीटर से समुद्र की गहराई मापा जाता है। और अगला प्रश्न हम लोग का है कि कावेरी जल विवाद से निपटने के लिए जो है गठित कावेरी जल न्यायाधिकरण का गठन कब किया गया था? तो इसका जो गठन 2 जून 1990 में किया गया था, ठीक। अगला प्रश्न है कि गौतम बुद्ध का जन्म और मृत्यु किस स्थान पर हुआ था? तो जो उनका जन्म है वो लुम्बिनी में और मृत्यु कुशीनगर में हुआ था, ठीक। अगला है कि बांग्लादेश की मुक्ति, यहाँ पर बांग्लादेश की मुक्ति के समय पाकिस्तान के शासक कौन थे? तो उस समय पाकिस्तान के शासक याह्या खान थे, ठीक। अगला है कि क्रोमोसोम किस प्रकार का वहाँ पर उपग्रह है? देखिए कॉस, यहाँ पर कॉस्मोस, कॉस्मोस जो है ये किस प्रकार का उपग्रह है? तो यह जासूसी उपग्रह है। आप लोग ऑप्शन कर लीजिए, ऑप्शन नहीं। यहाँ से अगला प्रश्न देख लीजिए कि 1916 में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना किसने की? तो उस समय जो है 1916 में एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि पृथ्वी पर सबसे निचला बिंदु क्या है? तो सबसे निचला जो बिंदु होता है वो आपका मृत सागर होता है। अगला है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी थे, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि बदायूनी किसके दरबार में आया था? देखिए जो बदायूनी है या बदायूनी जो है ये आपको अलाउद्दीन के दरबार में आया हुआ था। अगला है कि प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण है किसका? तो सेलुलोज का। अगला है कि कांचीपुरम का मंदिर के निर्माणकर्ता कौन है? तो यहाँ पर जो कांचीपुरम मंदिर का जो निर्माणकर्ता है वो पल्लव वंश थे, ठीक। अगला प्रश्न है कि राजस्थान नहर इंदिरा, यहाँ पर इंदिरा नहर, राजस्थान नहर इंदिरा नहर किस नदी के यहाँ यहाँ पर किस नदी से पानी प्राप्त करता है? यानी कि यहाँ पर देखिए यहाँ नहर नहीं होगा, यहाँ पर होगा राजस्थान शहर इंदिरा नहर जो है किस नदी से पानी प्राप्त करता है? तो सतलज नदी से, ठीक। अगला है कि प्रतिजैविक किससे बनता है? तो ये आपको पेनिसिलिन कवक से जो है बनता है वो प्रतिजैविक।
अगला है कि हड़प्पाकालीन लोथल स्थल कहाँ स्थित है? तो यह हड़प्पाकालीन जो लोथल है ये गुजरात में है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि कालाजार का जो रोगवाहक क्या होता है? तो कालाजार का जो रोगवाहक होता है आपको सिकटा मक्खी होता है। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो यह आपको शहरी सभ्यता थी। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? तो वह पशुपति के पूजा किया करते थे। और अगला है कि चंबल और जो है साबरमती, यहाँ पर साबरमती नदी प्रणाली किस पर्वत को जो है द्विभाजित करती है? तो यह अरावली पर्वत को द्विविभाजित करती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि रुद्रसागर झील किस राज्य में स्थित है? तो रुद्रसागर जो झील है यह मध्य प्रदेश में है। अगला है कि यदि दो तत्वों की परमाणु संख्या समान किंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो तो कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो समस्थानिक, जिसको आइसोटोप भी कहते हैं। अगला प्रश्न है कि देश का, यहाँ पर स्पेन देश का राष्ट्रीय खेल पूछा गया है, तो सांड का जो युद्ध होता है यह स्पेन में ही होता है, ठीक। अगला प्रश्न है कि गुरुमुखी लिपि किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो गुरुमुखी जो लिपि है ये गुरु अंगद के द्वारा विकसित किया गया था। अगला है कि कौन सा विटामिन जल में विलय है? तो जल में विटामिन जो विलय होता है ए और बी ये दोनों विलय होता है। बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो 1905 में जो है बंगाल विभाजन हुआ था, ठीक। अगला प्रश्न है कि बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे? तो उस समय लॉर्ड कर्जन जो थे वायसराय थे। भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान कौन थे? तो सीके नायडू। सीके नायडू जो थे ये प्रथम कप्तान थे। चलिए अगला पॉइंट हम लोग का है कि जनगणना जो है यहाँ पर जनगणना किस अनुसूची के अंतर्गत आता है? तो यह जनगणना संघ सूची के अंतर्गत आता है। अगला कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग का जो अध्यक्ष होता है वह प्रधानमंत्री होते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का कि अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। और नेक्स्ट जो प्रश्न है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता यह 1931 में हुआ था, ठीक। अगला है कि चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी? तो तांजौर थी। ऑप्शन आप लोग ऑप्शन नहीं है यहाँ पर, हमको बार बार ऑप्शन कह दे रहे हैं। तो अगला प्रश्न देख लीजिए कि राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा दिए जाने चाहिए? तो ये देखिए चौदह दिनों में जो है लौटा देने चाहिए। अगला है कि गुरु नानक जी की जीवनी किसने लिखी थी? तो गुरु अंगद देव के द्वारा जो है गुरु नानक जी का जीवनी लिखा गया था। अगला प्रश्न है कि पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की जो है दूसरी लड़ाई यहाँ पर किसके किसके बीच हुई थी? तो यह जो पानीपत का दूसरा युद्ध जो है पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच हुआ था, ठीक। अगला है कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वाशिंगटन डीसी में।
अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि राज्य अपहरण नीति को यहाँ पर किसने क्रियान्वित किया था? तो ये लॉर्ड, ये जो देखिए राज्य हड़प नीति या अपहरण नीति एक ही है, तो यह लॉर्ड डलहौजी के द्वारा क्रियान्वित किया गया था, यानी कि शुरू किया गया था, ठीक। अगला कि हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? तो हाइड्रोजन बम का आविष्कार एडवर्ड टेलर के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? तो राष्ट्रीय आय का आकलन केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। और पृथ्वी के एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो चंद्रमा जो है ये पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। अगला प्रश्न है कि बिंदुसार किस वंश के शासक थे? तो वह मौर्य वंश के शासक थे। और हर्ष का यहाँ पर राज्य कवि कौन थे? यहाँ पर हर्ष का राज्य कवि कौन थे? तो बाणभट्ट थे। चलिए अगला प्रश्न है कि दक्षिण अमेरिका में चारागाह को क्या कहा जाता है? तो दक्षिण अमेरिका में चारागाह को पंपास कहते हैं। अगला है कि सुंडा जल डमरू मध्य जो है किसके किसके बीच स्थित है? तो सुंडा जल डमरू जो है आपको जावा तथा सुमात्रा के बीच स्थित है। अगला प्रश्न है कि आर्थिक अपक्षय सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष, तो प्रथम अध्यक्ष जो थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। अगला प्रश्न हम लोग का है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष पूछा गया है। तो यहाँ पर बदरू, यहाँ पर बदरुद्दीन जो है तैयब वजी जो थे यह प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। अगला है कि भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाया था? तो स्वर्ण मुद्रा यानी कि सोने का जो मुद्राएं हैं वह यूनानियों के द्वारा चलाया गया था। अगला पॉइंट है कि भारत में शुद्ध सोने के सिक्का किस वंश के शासकों ने चलाया था? तो यह कुषाण वंश के शासकों द्वारा जो है चलाया गया था। अगला है कि रोम शहर किस नदी के किनारे है? तो टाइबर नदी के किनारे जो है रोम शहर स्थित है। और सूर्य की, यहाँ पर सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होता है? तो नाभिकीय संलयन होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि राजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो यह राजिया जो सुल्तान थी इल्तुतमिश की बेटी थी। भारत में यहाँ पर भारतीय भारतीय में भारत को किस रूप में यहाँ पर वर्णित किया गया? देखिए यहाँ पर भारतीय में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो यहाँ पर देखिए हम लोग का भारतीय संविधान में होता है, ठीक है, थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है। तो यह आपको राज्यों के संघ के रूप में वर्णित या घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है कि मछलियों के यकृत तेल में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? तो इसमें विटामिन डी की प्रचुरता होती है। अगला है कि क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच देखे जाते हैं? तो ये मंगल और बृहस्पति के बीच जो है देखे जाते हैं।
चलिए अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो यह अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है, जो कि हम लोगों ने हाल ही में कल मनाया। अगला है कि एंजाइम मूल रूप से, यहाँ पर एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? तो यह प्रोटीन होते हैं। एंजाइम क्या होते हैं? ये प्रोटीन होते हैं। और भारत छोड़ो का नारा यहाँ पर किस महापुरुष ने दिया? तो महात्मा गांधी ने जो है भारत छोड़ो का नारा दिया। अगला पॉइंट है कि बाबरनामा के लेखक कौन है? तो बाबर हैं। और अंतिम यहाँ पर मुगल सम्राट कौन था? तो यहाँ पर अंतिम जो मुगल सम्राट था बहादुर शाह जफर या फिर बहादुर शाह द्वितीय, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि राशियों की कुल संख्या कितनी है? तो बारह है। अगला कि मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो देखिए मानव शरीर का जो सामान्य तापक्रम होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, और केल्विन में बात करें तो तीन सौ दस, या फिर फ़ारेनहाइट में बात करें तो अंठानवे डिग्री, अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट में होता है, ठीक। अगला है कि तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तो तुलबुल परियोजना जो है झेलम नदी पर है। अगला प्रश्न है कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो यह दूरी का मात्रक है। और हीरे के चमक का कारण क्या है? तो हीरे का चमक का कारण होता है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये जो है जैम्बेजी नदी पर विक्टोरिया जलप्रपात स्थित है। हमारे संविधान के अनुच्छेद एक में क्या वर्णित है? तो एक में वर्णित है कि राज्यों का संघ, भारत को राज्यों का संघ वर्णित किया गया है अनुच्छेद एक में। अगला है कि मानसरोवर झील कहाँ है? तो ये तिब्बत में है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि विजयनगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो विजयनगर तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। और बहमनी राजाओं की राजधानी कहाँ थी? तो बहमनी राजाओं की राजधानी थी गुलबर्ग, ठीक। यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा गुलबर्ग है। और अगला प्रश्न है कि तड़ित किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है? देखिए जो तड़ित है वो किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है? तो यहाँ पर विद्युत विसर्जन के द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं, ठीक। यहाँ पर उत्पन्न किए जाते हैं। और शहद में मुख्यतः क्या होते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट होते हैं शहद में। अगला प्रश्न है कि मानव रक्त दाब कितनी होती है? तो 120 बटे अस्सी एम एम होती है। अगला है कि भारत में प्रथम रेल किसके शासन में चलाया गया था? तो प्रथम जो रेल है वह लॉर्ड डलहौजी के शासन में चलाया गया था। अगला प्रश्न है हम लोग का कि राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह गोवा में है। अगला है कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो पदेन सभापति उसका उपराष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा जो है कृषि प्रायोगिक फार्म कहाँ है? तो यह अम्बाला में है। अगला है कि रक्तचाप उच्च किसमें होता है? तो देखिए जो रक्तचाप उच्च होता है वो धमनियों में होता है, ठीक।
चलिए अगला हम लोग का प्रश्न है कि चक्रवात किस कारण से आता है? तो चक्रवात जो होता है वो निम्न दाब के कारण आता है। प्रश्न है कि जोग जलप्रपात किस नदी पर है? तो यह शरावती नदी पर है, ठीक। अगला है कि लोधी वंश के संस्थापक कौन थे? तो बहलोल लोधी। अगला प्रश्न हम लोग का है कि लोधी वंश के अंतिम शासक, तो यह इब्राहिम लोधी हो जाएगा, अंतिम तो इब्राहिम। अगला है कि भारत में बैंकों का पहली बार जो राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, ठीक। अगला है कि मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो यहाँ पर विशाख विशाख दत्त हैं। अगला प्रश्न है कि रूसी क्रांति कब हुई थी? तो 1917 में। और आज़ाद हिंद फौज का गठन कब हुआ था? तो ये 1942 में हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री, तो यहाँ पर इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री जो थे वो रॉबर्ट वालपोल थे। अगला है कि मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो मोनाजाइट जो है ये थोरियम का अयस्क है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो धन विधेयक प्रमाणित करता है लोकसभा के अध्यक्ष। शिक्षा किस यहाँ पर सूची के अंतर्गत आता है? तो ये समवर्ती सूची के अंतर्गत शिक्षा आता है। और इंडिया हाउस कहाँ है? तो इंडिया हाउस जो है ये आपको लंदन में है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि लाफिंग गैस का रासायनिक नाम, तो नाइट्रोस ऑक्साइड होता है, ठीक। अगला है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अगला पॉइंट हम लोग का है कि सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? तो सिनेमा का आविष्कार जो है निकोलस और जिन लुथिया के द्वारा किया गया। अगला है कि लिंगराज मंदिर कहाँ है? तो यह भुवनेश्वर में है। जापान की करेंसी क्या है? जापान की करेंसी येन है। प्रश्न है कि सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीला आपका शुक्र होता है, ठीक। अगला है कि फलों का, यहाँ पर फलों के अध्ययन को कहते हैं तो क्या कहते हैं? पोमोलॉजी कहते हैं, ठीक। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। अगला प्रश्न है कि अर्जुन पुरस्कार कब से प्रारंभ किया गया था? तो ये अर्जुन पुरस्कार जो है उन्नीस सौ इकसठ से शुरू किया गया था। और ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ है? तो ये मेजर जो ध्यानचंद स्टेडियम है ये लखनऊ में है। अगला कि संपूर्ण यहाँ पर संविधान कब लागू किया गया? तो ये छब्बीस जनवरी 1950 को संपूर्ण संविधान लागू किया गया। अगला प्रश्न है कि टी शब्द यहाँ पर यहाँ पर टी शब्द का संबंध किस खेल से है? तो इसका संबंध है आपका गोल्फ से, ठीक। अगला हम लोग क्या है कि बॉय स्काउट आंदोलन के समर्थक कौन है? देखिए बॉय स्काउट आंदोलन के जो समर्थक है वह बोडेन, यहाँ पर बेडन पावेल है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि माइक्रोफोन का आविष्कारक कौन है? तो माइक्रोफोन ग्राहम बेल से हो जाएगा, ठीक। अगला है कि सिनेमा बार जो है किसका अयस्क है? सीने बार है, ठीक है। सीने बार किसका अयस्क है? तो पारा का।
अगला है कि मिट्टी के कटाव का मुख्य कारण, तो इसका मुख्य कारण होता है कि जंगलों का काटना, इसलिए मिट्टी का भी कटाव होता है। अगला हम लोग का पॉइंट है कि गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? तो श्रीगुप्त और गुप्त वंश के अंतिम शासक तो यहाँ पर विष्णुगुप्त, ठीक। यहाँ पर संस्थापक श्रीगुप्त और अंतिम जो है विष्णुगुप्त। अगला है कि गुगली शब्द का संबंध किस खेल से है? तो ये गुगली का जो संबंध होता है ये क्रिकेट से होता है, ठीक। अगला प्रश्न है कि यहाँ पर इंसुलिन की खोज किसने किया? तो वेटिंग एवं वेस्ट के द्वारा जो है इंसुलिन का खोज किया गया। अगला है कि अल्बानिया देश की राजधानी का नाम क्या है? देखिए अल्बानिया देश के राजधानी का नाम पूछा गया क्या है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तिराना, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग का प्रश्न है कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाते हैं? तो यह आपको मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है हम लोग का कि चौहान वंश का अंतिम शासक, देखिए चौहान वंश है तो इसका अंतिम शासक पृथ्वीराज तृतीय। अगला है कि ग्रैंड स्लैम शब्द किस खेल से, यहाँ पर किस खेल से है? तो ये ग्रैंड स्लैम जो है आपको लॉन टेनिस से है। अगला है कि काला पैगोडा कहाँ स्थित है? तो ये कोला पैगोडा जो है कोणार्क में है। अगला प्रश्न है कि मूंगफली में किस विटामिन की अधिकता होती है? तो इसमें विटामिन बी वन की अधिकता होती है। अगला कि नवरत्नों का संबंध किससे है? तो इसका जो संबंध है वह आपको अकबर से है। अगला कि कवि हरिसेन किसके दरबार में था? तो ये समुद्रगुप्त के दरबार में था। चलिए अगला हम लोग का पॉइंट है कि सांची का स्तूप को किस शासक ने बनवाया था? तो सांची का स्तूप जो है अशोक के द्वारा बनवाया गया था। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में रहता था? तो वह अकबर के दरबार में रहता था। और जो है लवणी तथा तमाशा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो लवणी तथा तमाशा जो है ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट का जो मिलन स्थल है, तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का जो मिलन स्थल है वो नीलगिरी है। अगला है कि यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। अगला है गुलाम वंश का संस्थापक, तो कुतुबुद्दीन ऐबक। चलिए अगला हम लोग का प्रश्न है कि गैट की जगह W T O world trade organisation कब से दिया कर दिया गया था? यहाँ पर जो गैट है इसी का नाम बदलकर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया था। ये कब किया था? तो एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। अगला है कि मानव शबदारी प्रथा किस शासक ने चलाई थी? तो ये मानव शबदारी जो है अकबर के द्वारा चलाया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्राचीन चीनी यात्री फाह्यान किस शासक के शासनकाल में भारत आया था? तो यह चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आए हुए थे। अगला है कि सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बेबीलोन में उसकी मृत्यु हुई थी।
अगला प्रश्न है कि विश्व में जो है मीठे जल की सबसे बड़ी झील, देखिए यहाँ पर मीठे जल की सबसे बड़ी झील की बात करें तो सुपीरियर झील होगा, ठीक। अगला है कि चीन में लाल क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? देखिए चीन में भी लाल क्रांति का नेतृत्व है तो माओ त्से तुंग के द्वारा किया गया था, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि टेस्ट क्रिकेट में प्रयोग होने वाली गेंद का वजन कितना होता है? तो इसका जो गेंद का वजन होता है पाँच पॉइंट पाँच जीरो औंस होता है, ठीक। अगला है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने कहा था कि स्वतंत्रता का जो प्रथम भारतीय संग्राम है? तो यह जो है बी डी सावरकर के द्वारा कहा गया था कि स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम है, ठीक। अगला प्रश्न है कि कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी, तो काली मिट्टी जो होती है कपास के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि भारतीय संविधान के में, सॉरी यहाँ पर भारतीय संविधान में सरकार का जो संसदीय स्वरूप किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यह लिया गया है आपको ब्रिटेन से, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार और सदस्यता का निर्माण कौन करता है? तो ये प्रधानमंत्री करते हैं। अगला है कि रक्तदाब को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो रक्तदाब जो है स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा मापा जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि खून की कमी, यहाँ पर खून की कमी किसे दर्शाता है? तो यह आपको निम्न हीमोग्लोबिन को दर्शाता है। अगला कि ध्वनि तरंगे किससे होकर नहीं गुजरती है? तो निर्वात में जो है ध्वनि तरंगे गमन नहीं करती है। अगला कि ध्वनि तरंगे सर्वाधिक होती है, ठोस में ये जो है सर्वाधिक होती है। अगला प्रश्न है कि अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष किस रंग का दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष को, अंतरिक्ष यात्री को जो है अंतरिक्ष काला दिखाई देता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? तो बल्ब का जो फिलामेंट है वो टंगस्टन का बना होता है। अगला है कि इराक की मुद्रा क्या है? तो दीनार है, ठीक। चलिए अगला हम लोग का प्रश्न है कि भारत की जलवायु कैसी है? तो वहाँ की जो भारत की जो जलवायु है वह उष्णकटिबंधीय मानसूनी है, ठीक। अगला है कि भारत का सबसे बड़ा जो है अभ्यारण्य कौन सा है? तो सबसे बड़ा अभ्यारण्य आपको नागार्जुन सागर जो है कि नागार्जुन सागर श्री सेलम अभ्यारण्य जो कि है आंध्र प्रदेश में, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि नौसेना शक्ति के लिए कौन सा वंश प्रसिद्ध था? तो नौसेना शक्ति के लिए जो है चोल वंश जो था वो प्रसिद्ध था। लखनऊ से यहाँ पर पहले अवध की राजधानी कहाँ थी? तो लखनऊ से पहले जो है फैजाबाद थी, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी जो है सबसे छोटा देश है। अगला पॉइंट हम लोग का है कि विश्व का सबसे बड़ा यहाँ पर बड़ा देश कौन सा है? तो रूस है सबसे बड़ा, ठीक।
अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि एलोरा और एलिफेंटा में शैलकृत जो है चैत्य किस काल की थी? तो यह राष्ट्रकूट काल की थी, ठीक। अगला है कि सिख धर्म के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या किस मुगल शासक ने की? तो देखिए इसका जो हत्या किया गया करवाया था तो यह औरंगजेब ने करवाया था, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि मानव शवदारी प्रथा किस शासक ने चलाया? तो यह अकबर के द्वारा चलाया गया था। और ओणम जो है किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो ओणम जो है केरल का प्रमुख त्यौहार है। अगला प्रश्न है कि भारत का कौन सा राज्य मसाला उत्पादन में अग्रणी है? तो मसाला में आपको प्रथम स्थान पर केरल आता है। अगला है कि पंचतंत्र के लेखक तो विष्णु शर्मा। ध्वनि की इकाई क्या है? तो डेसिबल में देखिए यहाँ पर ध्वनि की इकाई डेसिबल। अगला प्रश्न है जो हम लोग का है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो रतौंधी जो है विटामिन ए की कमी से होती है। और कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में जो है कोबाल्ट पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न जो हम लोग का है कि राज्यसभा की एक तिहाई जगहों को भरने के लिए कितने वर्षों पर जो है चुनाव कराया जाता है? तो देखिए एक तिहाई को भरने के लिए दो वर्षों पर चुनाव कराया जाता है। अगला कि विश्व एड्स दिवस यहाँ पर पूछा गया है कि विश्व एड्स दिवस तो एक दिसंबर को, ठीक। अगला है कि लौह तत्व यानी कि आयरन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो एनीमिया बीमारी होती है, एनीमिया रोग होता है, ठीक। अगला है कि फलीदार पौधों की जड़ में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो इसमें राइबोसोम पाया जाता है। अगला है कि डायनामाइट्स में मुख्य रूप से पाया जाता है क्या? तो नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है। देखिए जो डायनामाइट में मुख्य रूप से नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि गीत सेठी का संबंध किस खेल से है? तो गीत सेठी जो है ये बिलियर्ड्स से संबंध है उनका, ठीक। अगला है कि शुंग वंश की स्थापना किसने किया था? तो शुंग वंश का स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी में कहाँ का इतिहास वर्णित है? तो राजतरंगिणी में जो है कश्मीर का इतिहास वर्णित है। प्रश्न है कि होयसल शैली का प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है? कहाँ यहाँ पर प्रसिद्ध मंदिर कहाँ है? तो यह हेलेविड में है, ठीक। अगला है कि संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि कौन से पक्षी स्तनधारी है? तो चमगादड़ जो होती है वह स्तनधारी होती है। अगला है कि पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होता है? तो एक, एक बटे एक, यहाँ पर एक बटे इक्यासी होता है, ठीक, जो है पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान। अगला है कि रेबीज के इलाज की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो लुई पाश्चर के द्वारा रेबी, रेबीज का जो है इलाज का जो खोज किया गया।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 जनवरी को। अगला है कि हाइपो यहाँ पर सॉरी यहाँ पर होम्योपैथिक का जनक किसे कहते हैं? तो हैनीमैन को जो है यहाँ जो कि जर्मनी के रहने वाले थे तो इन्हीं को जनक कहते हैं हैनीमैन को। अगला कि सबसे छोटा दिन कब होता है? तो 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में और 21 जून को जो है दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि लिबर्टी की प्रतिमा किस शहर में? देखिए यहाँ पर लिबर्टी, यूनाइटी ऑफ लिबर्टी जो है न्यूयॉर्क में, ठीक, यूएसए। अगला प्रश्न हम लोग का है कि जल की कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के कारण जो होता है ये जल की कठोरता होता है, ठीक। जल की जल की कठोरता जो है उपस्थिति किसके कारण? तो मैग्नीशियम कार्बो यहाँ पर बाइकार्बोनेट। अगला है कि बांग्लादेश को कब स्वतंत्र देश हुआ था? देखिए जो बांग्लादेश है ये उन्नीस सौ इकहत्तर में, कब? तो छब्बीस सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में। अगला प्रश्न हम लोग का है कि नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ के निवासी था? तो वह फ्रांस का था। अगला है कि भारतीय प्रशासनिक सेवा किसके शासन में प्रारंभ हुआ था? तो यह लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासन में जो है प्रारंभ हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है कि कुतुब मीनार को किसने बनवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाया गया था। और अंत्योदय का जो विचार किसने दिया था? तो अंत्योदय का जो विचार है जयप्रकाश नारायण के द्वारा दिया गया। अगला है कि कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों से संबंधित है? तो ये तमिलनाडु और कर्नाटक, ठीक। कावेरी जो जल विवाद है तमिलनाडु और कर्नाटक से है, ठीक। अगला प्रश्न है कि भारत की खोज किसने किया था? तो वास्को डिमा वास्को डिगामा के द्वारा किया गया था। और वास्को डिगामा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत के किस स्थान पर पहुंचा था? तो वह कालीकट में पहुंचा हुआ था। अगला प्रश्न है कि मौलिक कर्तव्य का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य जो लिया गया है यह रूस से, ठीक। अगला कि हेमावती किसकी सहायक नदी है? तो कावेरी की सहायक नदी हेमावती है। अगला प्रश्न है कि एक यहाँ पर एक तादरी व्यवस्था की शुरुआत किसने किया था? तो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। अगला हम लोग का है कि डिगो गार्सिया द्वीप किस महासागर में स्थित है? देखिए जो डिगो गार्सिया है ये हिंद महासागर में है। अगला है कि गैल्वेनाइज करने के लिए जो है लोहे पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो देखिए जस्तीकरण या गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, ये आपको जस्ते की परत लोहे पर चढ़ाई जाती है। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक खेल का आरंभ कब हुआ था? तो सत्रह सौ यहाँ पर सत्रह सौ नहीं, यहाँ पर सात सौ छिहत्तर ईस्वी है, तो इसको हम लोग देख लेते हैं, शायद यह सत्रह सौ छिहत्तर होना चाहिए, ठीक। तो ओलंपिक खेल जो है सत्रह सौ छिहत्तर कर लीजिएगा। अगला कि आधुनिक ओलंपिक यहाँ पर कब आरंभ हुआ था? तो ये अठारह सौ छियानवे में।
चलिए अगला जो प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस का प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे? तो नरेंद्र सिंह, नागेंद्र सिंह जो थे ये अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस के प्रथम न्यायाधीश थे, ठीक। चलिए अगला प्रश्न जो हम लोग का है कि अंत्योदय कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था अत्यधिक गरीबों का विकास। और अगला है कि पश्चिम घाट किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट जो है ये सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि चीन के दीवार की लंबाई कितनी है? तो उसकी लंबाई है अट्ठासी सौ इक्यावन किलोमीटर, जो कि मील में आपको पचपन सौ मील होगा। अगला है कि चंद्रमा पर सबसे पहले मानव को किस देश ने भेजा था? देखिए यहाँ पर मानव को सबसे पहले भेजा था अमेरिका ने। अगला हम लोग का पॉइंट है कि चंद्रमा पर मानव को लेकर जाने वाला पहला जो है अंतरिक्ष विमान कौन था? देखिए पहला अंतरिक्ष विमान तो अपोलो इलेवन था, ठीक। अगला कि किस तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को जानने के लिए, यहाँ पर जानने के लिए कौन सा यंत्र है? तो वह आपको हाइड्रोमीटर है, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि सरदीह ओलंपिक खेल कब से आरंभ हुआ? देखिए सरदीह जो है सर्दी जो है ओलंपिक है ये 1924 से शुरू हुआ। अगला है कि पौधे जो है नाइट्रोजन का प्रयोग किस रूप में करते हैं? तो वह नाइट्रेट के रूप में करते हैं। चलिए यहाँ से हम लोग का डबल फास्ट शब्द जो है इसका संबंध किस खेल से है? तो इसका टेनिस से संबंध है, ठीक। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है? तो वियना में है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि यहाँ पर संसार की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? देखिए यहाँ पर संसार की सबसे बड़ी खाड़ी की बात हो रही है तो मैक्सिको की खाड़ी है, ठीक। अगला है कि प्राचीन भारत में नौसेना का जो सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो नौसेना का सबसे पहले प्रयोग जो है चोल के द्वारा किया गया था। अगला यहाँ से हम लोग का जो प्रश्न है कि भारत का प्रथम यहाँ सॉरी भारत का प्रत्येक नागरिक भ्रष्ट है, यह किसका कथन है? तो यह लॉर्ड कॉर्नवालिस का कथन है कि भारत का प्रत्येक नागरिक जो है वो भ्रष्ट है। अगला है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना कब हुआ था? तो सोलह सौ ईस्वी में जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना हुआ था। अगला है कि द्वितीय सिख युद्ध किसके समय हुआ था? तो द्वितीय जो सिख युद्ध है ये लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि पंचायती राज लोकतंत्र के किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह जो है विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। अगला कि संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? देखिए यहाँ पर भारत जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य जो है 1945 में बना। चलिए अगला प्रश्न है कि हृदय रोग का मुख्य कारण, तो इसका जो मुख्य कारण होता है वो कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक। अगला है कि शीशे का, यहाँ पर शीशे का सिक्का किसने चलाया था? देखिए शीशे का जो सिक्का है यह सातवाहन राजा वंशों ने चलाया हुआ था, ठीक।
चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि बच्चा मनुष्य का पिता, यहाँ पर देखिए बच्चा मनुष्य का पिता होता है किसने कहा था? तो यह कथन जो है वर्ड्सवर्थ के द्वारा कहा गया था। अगला है कि इलाहाबाद स्तंभ किसके द्वारा लिखे गए हैं? इलाहाबाद स्तंभ जो है किसके द्वारा लिखे गए? तो यह समुद्र के द्वारा जो है लिखे गए। अगला प्रश्न हम लोग का है कि संविधान के संशोधन में राज्यसभा, यहाँ पर राज्यसभा के और लोकसभा का जो है कितना हिस्सा है? तो देखिए यहाँ पर संविधान के संशोधन में राज्यसभा जो है लोकसभा का बराबर बराबर हिस्सा है, ठीक। अगला है कि दामोदर नदी घाटी की स्थापना कब हुआ था? तो 1948 में हुआ था। अगला प्रश्न है कि किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। अगला प्रश्न है हम लोग का कि भूमध्य सागर एवं लाल सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? तो स्वेज नहर जोड़ती है। अगला है कि सात टापुओं का नगर किसे कहते हैं? तो सात टापुओं का नगर मुंबई को कहा जाता है और भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है तो मुंबई है। अगला है कि गेटवे ऑफ इंडिया यह मुंबई का निर्माण कब हुआ था? तो यह 1911 में हुआ था, ठीक। अगला प्रश्न है कि इंडिया गेट नई दिल्ली में है, इसका निर्माण कब हुआ था? तो 1921 में। आपको याद रखना है गेटवे ऑफ इंडिया का, यहाँ पर आपको देखिए गेटवे ऑफ इंडिया जो है यह 1911 में और इंडिया गेट 1921 में, ठीक, 10 सालों का अंतर है। अगला है कि इंडियन सिक्योरिटी प्रेस कहाँ है? यहाँ पर देखिए इंडियन सिक्योरिटी प्रेस जो है नासिक महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि अमेरिका के घास मैदान को क्या कहा जाता है? तो प्रेरी कहते हैं। अगला है कि एशिया और यूरोप के घास स्थल को क्या कहा जाता है? तो वह स्टेपी कहते हैं। अगला है कि आँख के भीतरी सतह को क्या कहा जाता है? तो दृष्टि पटल कहते हैं आँख के भीतरी सतह को। अगला है कि विश्व की सबसे लंबी नदी, तो विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है, ठीक। चलिए अगला जो प्रश्न हम लोग का है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा नदी है, ठीक। अगला पॉइंट है कि डायनेमो का आर्मेचर किससे बना होता है? तो यह इस्पात का बना होता है। अगला है कि रणथंभौर जू यहाँ पर जो है जंतु अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह आपको ऑस्ट्रेलियन में स्थित है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि बर्फ के लिए जो है यहाँ पर गलन, ये जो बर्फ के लिए गलन का विशिष्ट ऊष्मा होता है तो ये 80 कैलोरी प्रति ग्राम होता है। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो 8 राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक। अगला प्रश्न है कि कर्क यहाँ पर कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से? तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा, इन 8 राज्यों से होकर गुजरती है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं? तो समुद्रगुप्त को। पानीपत का प्रथम युद्ध तो 1526 में हुआ था, ठीक। चलिए अगला है कि पानीपत का तीसरा युद्ध तो ये आपको 1761 में जो है किसके किसके साथ हुआ था? तो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, ठीक। अगला है कि रणथंभौर जीव जंतु जो अभ्यारण्य है कहाँ है? तो ये राजस्थान में, ठीक। चलिए अगला है कि सोना का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है? तो उन्नीस दशमलव तीन जीरो सोना का आपेक्षिक घनत्व होता है। ठोस कोण यहाँ पर घन कोण की इकाई क्या होती है? तो स्टेरेडियन होती है, ठीक। चलिए यहाँ पर अगला जो प्रश्न हम लोग का है कि न्याय की यहाँ पर जंजीर किसने स्थापित किया था? तो न्याय का जो जंजीर है यह जहांगीर के द्वारा स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न देख लीजिए कि विश्व के मानचित्र के सर्वप्रथम निर्माण का निर्माणकर्ता कौन थे? तो देखिए विश्व के जो मानचित्र का सबसे पहले निर्माण किया गया था वह अनेकजी मेंडल के द्वारा किया गया था। यहाँ पर अनेकजी मेंडल के द्वारा, ऑप्शन आप लोग कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न है कि वैदिक सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता है? तो ये ग्रामीण सभ्यता है, ठीक। अगला है कि भारत के सर्वाधिक मुद्रा किस पर खर्च होती है? तो यहाँ पर ईंधन तेल पर जो है सर्वाधिक मुद्रा खर्च होती है। अगला है कि पोर्टलैंड सीमेंट में मुख्य तत्व होते हैं, क्या होते हैं? तो चूना होता है, सिलिका होता है, एल्यूमिनियम होता है, एलुमिना होता है और यहाँ पर मैग्नेशिया होता है, ठीक। एल्युमिनियम नहीं है, एलुमिना है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे ऊंचा वेधशाला, तो ये हानसे वेधशाला जो कि लद्दाख में है। चावल में अधिकतम क्या पाया जाता है? तो इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, तो जीवी मलवंकर और ओजोन स्तर को प्रभावित करता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको सीएफसी कहते हैं। अगला है कि बेलूर किस नदी के किनारे बसा है? देखिए यहाँ पर बेंगलुरु है, ठीक है, बेंगलुरु जो है यंगची नदी के किनारे बसा है। और अगला प्रश्न देख लिया जाए हम लोग का कि भारत में सोना उत्पादन में जो है अग्रणी राज्य, तो कर्नाटक। भारत में सोना उत्पादन कर्नाटक। और द्रव्य के यहाँ पर द्रव्य में किस वस्तु का उत्प्लावन बल कि यहाँ पर देखिए द्रव्य में किसी वस्तु का उत्प्लावन बल किस पर निर्भर करता है? तो वस्तु के भार पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न देखा जाए कि सबसे ठोस पदार्थ क्या है? तो हीरा सबसे ठोस है। और हिमालय पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जुंको तेवई थी, ठीक। अगला है कि लोलक की लंबाई चौगुनी होने पर जो है समय अवधि क्या होगा? तो चौगुनी होने पर इसका जो समय अवधि होगा वह दोगुनी हो जाएगा, ठीक। अगला हम लोग का है कि वर्षा की बूंद का जो है गोल होने का कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव होता है। अगला है कि यहाँ पर तसम जो है तमस की रचना किसने की? तो भीष्म साहनी के द्वारा किया गया था।
चलिए अगला प्रश्न है कि राइडर कप का संबंध किससे है? तो गोल्फ से है। और उच्च ताप को मापने के लिए प्रयुक्त होता है तो पायरोमीटर प्रयुक्त होता है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है कि यामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो महादेवी वर्मा है। और चुंबकीय जो है आघूर्ण की मात्रा क्या है? तो इसका जो मात्रक होता है टेस्ला होता है। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल कहलाती है तो विजय घाट कहलाती है, ठीक। यहाँ से हम लोग बयालीस नंबर जो है देखिए बयालीस नंबर पेज तक हम लोग कंप्लीट कर लिए। और हम लोग यहाँ से आपका एक और पेज देख लेते हैं, हम लोग तैंतालीस तक देख लेते हैं। कह रहे कि जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो दक्षिण रोडेशिया के नाम से, रोडेशिया के नाम से जाना जाता है। अगला कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्था-, यहाँ पर स्थापित किया था? तो दिल्ली से जो है वो देवनागरी स्थापित किया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि समानता का अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद चौदह से अठारह से संबंधित है। और तेल निर्यात करने वाले देश में व्यापारिक संस्था का नाम है क्या है? ओपेक है, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य तो गोवा हो जाएगा। क्षेत्र चलिए यहाँ से कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान यहाँ पर कौन सा है? तो भारत का स्थान इसमें दूसरा है। अगला है कि चाय के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो चाय के लिए उपयुक्त मिट्टी आपको लेटेराइट मिट्टी है, ठीक। अगला है कि मांद्र जलप्रपात कहाँ है? तो ये मांद्र जो जलप्रपात है आपको ये छत्तीसगढ़ में, ठीक। अगला है कि ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया था? तो शेरशाह सूरी ने। अगला है कि दांतों का डॉक्टर दांत पर प्रकाश को संकेंद्रित करने के लिए यहाँ पर किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो वह अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का है कि पहाड़ों पर पानी किसके यहाँ पर कितने ताप पर उबलती है? तो 100 डिग्री सेल्सियस से कम पर उबलती है। अगला है कि जल का अधिकतम घनत्व किससे यहाँ पर कितने, कितने ताप पर होता है? देखिए जो जल का अधिकतम जो घनत्व होता है वह कितने ताप पर होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर, ठीक। अगला प्रश्न हम लोग का है कि इलेक्ट्रॉन पर क्या चार्ज होता है? तो ऋण आवेश होता है, ठीक। अगला है कि मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण तो वह गामा किरण है, ठीक। अगला है कि हैजा किस सूक्ष्म जीव से होता है? तो ये जीवाणु से होता है। चलिए तो यहाँ देखिए हम लोगों ने यहाँ से चौवालीस पेज तक आज कंप्लीट कर लिए है। और ये जो हम लोग का सामान्य जीके जी एस जो कि टॉप हम लोग का हज़ार प्रश्नों का सेट वन था और जो सेट दो है आपको कल प्रोवाइड की जा सकती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए थैंक्स। और ये जो इसमें एक फ़ायदा है कि आपको इसमें टू दी पॉइंट बात हो रही है, तो यह इसमें से आपको अधिक से अधिक रिवीजन के लिए आपको ये ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक। तो आप लोग इसका सेट लगा लीजिएगा और अपना इसको देख लीजिएगा और सेट दो भी आएगा तो आप लोग उसको भी कंप्लीट कर लीजिएगा। इसमें टॉप आपको हज़ार प्रश्नों का संग्रह मिलने वाला है, ठीक।